हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका bitcoin duniya में। मैं संजय हूं। दोस्तों पिछले दो सालों से हम लोग जिसका वेट कर रहे थे फाइनली यहाँ पे होते हुए दिख रहा है। अगर आप इंडियन एक्सचेंज पे जाके देखेंगे तो bitcoin प्राइस 55 लाख के करीब का दिखा रहा है। तो देखा जाए तो bitcoin ने अपना काम कर दिया है, अब बारी है आल्ट्स coin की। आप सभी को पता है कि मैं हर महीने के लिए पांच coin शेयर करता हूँ और मैं वही coin शेयर करता हूँ जिनमें मेरा खुद का इन्वेस्टमेंट होता है। फरवरी मंथ के जो मैंने coin शेयर किए थे, आप जाके उनका परफॉर्मेंस देख सकते हैं, बहुत ही बड़े लेवल पर हम लोग को प्रॉफिट दिया है। फरवरी मंथ जब स्टार्ट हुआ था तो थोड़ा सा वो coin डाउन आए थे, लेकिन छह सात दिनों बाद उन कॉइन्स में एक अच्छा अपट्रेंड देखने को मिला हम लोग। अब इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ March महीने के लिए पांच coin जिनको मैं buy करने वाला हूँ। buy करने के पीछे रीजन क्या है मैं आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा। और अगर आप लोग इन कॉइन्स को buy करने जा रहे हैं तो अपना खुद का एनालिसिस कर लीजिएगा, क्योंकि crypto मार्केट बहुत ज्यादा वोलेटाइल है। यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी अपनी खुद की होनी चाहिए। हो सकता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि कॉइन्स किस प्रकार से ढूंढते हैं ये जानकारी नहीं उन लोग को, तो उनके लिए मैंने आज से कुछ दिन पहले एक वीडियो बना के दी हुई थी, आप जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप लोग ये ट्रिक सीख लेते हैं तो हो सकता है कि कोई coin आप लोग ऐसा ढूंढ के निकालें जिसको मैं नहीं ढूंढ पाया हूं और वो कॉइन्स इन कॉइन्स से भी अच्छा प्रॉफिट दे पाए। अगर आप लोग नजर में ऐसा कोई coin है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं एक छोटे से डिस्क्लेमर के साथ। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे coin मार्केट कैप का। आप यहाँ पे आके देखेंगे तो 2.26 ट्रिलियन करीब चला गया है। और लास्ट बार जब बुल मार्केट आया था तो उस समय अपना जो मार्केट कैप था वो लगभग लगभग 3 ट्रिलियन करीब चला गया। तो यहाँ से देखें जिस प्रकार से अपने crypto मार्केट में पैसे आने स्टार्ट हो गए हैं, जल्दी हम लोग का जो लास्ट बार ऑल टाइम हाई था 3 ट्रिलियन करीब के हम लोग पहुंच जाएंगे। मार्केट में पैसा आया है तो इस वजह से आप देख सकते हैं bitcoin किस लेवल पर पंप हो रहा है। पिछले एक सप्ताह में अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग बीस बाईस परसेंट करीब का bitcoin पंप हो चुका है। और इसका जो लास्ट बार ऑल टाइम हाई था वहां से ज्यादा दूर नहीं है, सात आठ परसेंट के करीब ही बस नीचे है। और जिस प्रकार से रैली चल रही है मुझे लगता है कि ऑल टाइम हाई के पास बहुत ही जल्द हम लोग पहुंच सकते हैं। पंप होने के पीछे रीजन सबके मन में आ रहा है, तो आप सभी एक दिन पहले वीडियो जाके देख सकते हैं। इसमें मैंने मेन रीजन बताया हुआ कि क्यों bitcoin पर यहाँ पे पंप हो रहा है। अब इस लेवल पे पंप आ रहा है तो आप लोग करेक्शन के लिए भी तैयार रहिएगा। ऐसा नहीं है कि मार्केट बस ऊपर ही जाएगा, थोड़े समय के लिए नीचे भी आ सकता है। लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग बुलिश रह सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म जो लोग ट्रेड कर रहे हैं वो लोग थोड़ा सा जो है सतर्क रहेगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो लिक्विडेशन हुई है पिछले 24 घंटे के अंदर वो 800 मिलियन डॉलर करीब का। कल के डेट में bitcoin प्राइस लगभग लगभग चौसठ हजार डॉलर करीब गया और अचानक इसका प्राइस 58,000 के करीब का आ गया। तो जो लोग लॉन्ग एंड शॉर्ट कर रहे हैं, फ्यूचर ट्रेड कर रहे हैं, थोड़ा सा सतर्क होकर करिएगा। अब नेक्स्ट हम लोग बात करें आल्ट्स coin का, तो यहाँ पर आप देखेंगे आल्ट्स coin उस प्रकार से मूव नहीं कर रहे हैं जिस प्रकार से bitcoin में पंप देखने को मिल रहा है। लेकिन आप लोग हमेशा से याद रखिएगा, bitcoin के बाद लार्ज कैप coin में और फिर मिड कैप coin में और फिर लो कैप coin में पैसे आते हैं। और मैंने आप सबको Telegram चैनल पर वॉइस मैसेज से भी अपडेट दिया हुआ है कि जो इन्वेस्टर है, जो बड़े बड़े वेल्स हैं, वो जो प्रॉफिट कमाते हैं वो मैक्सिमम प्रॉफिट उन लोगों को मिलता है आल्ट्स coin में। तो bitcoin में उन लोगों को प्रॉफिट मिल गया, वो लोग अपने bitcoin को कन्वर्ट करेंगे आल्ट्स coin में। bitcoin प्राइस ऊपर जा रहा है, इन्वेस्टर का सारा फोकस bitcoin पे है, इस वजह से जो bitcoin डोमिनेंस है वो ऊपर जा रहा है। अब ये जिस जोन में चल रहा है, नेक्स्ट इसका रेजिस्टेंस है, अगर इसको ब्रेक करता है तो ये 58 वाले जोन में जा सकता है और जो आल्ट्स coin है वो एक जगह स्टेबल या थोड़ा सा नीचे आ सकते हैं। और एक चीज और, bitcoin अगर यहाँ पे करेक्शन लेता है तब भी जो आल्ट्स coin है वो भी थोड़े नीचे जा सकते हैं। तो ऐसा नहीं कि आप सभी अपना पूरा पैसा एक ही प्राइस पे लगा दीजिएगा, नीचे आने का भी वेट करिएगा। और bitcoin डोमिनेंस जिस जोन में है, अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पाता, यहाँ से नीचे आना स्टार्ट हो, एट वाले जोन में अगर bitcoin डोमिनेंस आना स्टार्ट हो गया तो आल्ट्स coin एक बड़े लेवल पे पंप देखेंगे। और bitcoin प्राइस अगर एक सप्ताह में बीस बाईस परसेंट का पंप हो रहा है तो आल्ट्स coin का आप कैलकुलेट कर लीजिए किस लेवल पे पंप होंगे। crypto मार्केट से रिलेटेड कोई भी न्यूज रहती है, कोई भी अपडेट रहता है या किसी coin के बारे में कुछ शेयर करना होता है, चाहे वो बाइंग से रिलेटेड हो चाहे वो न्यूज से रिलेटेड हो, तो मैं अपने Telegram और Twitter अकाउंट के माध्यम से आप सबको तुरंत अपडेट देता हूँ। तो आप सभी एक बार इंश्योर कर लीजिएगा कि आप लोगों ने इसको ज्वाइन करके रखा है कि नहीं रखा है। अगर नहीं रखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सबको लिंक मिल जाएगा, जाके आप फटाफट उसको ज्वाइन कर लीजिए। अब बात कर लेते हैं उन पांच coin के बारे में। तो अपनी लिस्ट में जो पहला coin है दोस्तों वो है A R P A, point zero seven cent के करीब का चल रहा है। इसका रैंक देखेंगे तो चार सौ छप्पन के करीब का है। मार्केट कैप देखेंगे तो अठासी मिलियन डॉलर के करीब का है। अब इस coin को मैंने क्यों March महीने की लिस्ट में शामिल किया है, उसके पीछे दो तीन रीजन है। पहला रीजन आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आपको दिखेगा बाइनेंस लैब, मतलब बाइनेंस ने और इसके अलावा डी डब्ल्यू एफ पोर्टफोलियो में ये coin आता है। लगभग वन मिलियन डॉलर के करीब का डी डब्ल्यू एफ के द्वारा इस coin में investment किया गया और उसको बाइनेंस पे डिपॉजिट किया गया है। और पास्ट में ये हमेशा से देखा गया है डी डब्ल्यू एफ का जिसमें इन्वेस्टमेंट रहता है वो coin बड़े लेवल पे पंप होते हैं। और इसके अलावा इनके Twitter अकाउंट पे आएंगे तो आपको यहाँ दिखेगा कि ये जल्द ही एक्टिव हुआ है और बहुत सारे अपडेट इससे रिलेटेड आ रहे हैं। पुराना coin है ये और अभी जिस प्राइस पे चल रहा है ये इसका रेजिस्टेंस है। अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो हम लोग इसके प्राइस में एक अच्छा अपट्रेंड देख सकते हैं। ऑलरेडी आप देखेंगे तो अक्टूबर नवंबर के बाद से इसका प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट हुआ है। सेकंड नंबर का जो coin दोस्तों वो है Aptos, बारह डॉलर का चल रहा है, ट्वेंटी फाइव के करीब इसका रैंक है। अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो फोर पॉइंट फोर बिलियन के करीब का है। Aptos की बात करेंगे तो जिस प्रकार से सोलाना लेयर वन प्रोजेक्ट है उसी प्रकार से ये भी है। इन दोनों प्रोजेक्ट में मैक्सिमम चीजें आप सभी को सिमिलर मिलेंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें Aptos, सोलाना, इथेरियम और एवालांच को कंपेयर किया गया है। इसमें आप सभी को दिखेगा जो Aptos है इसकी स्पीड इन सभी से ज्यादा है। Number of CPU cores, time of finality, ये भी इन तीनों प्रोजेक्ट से Aptos का बेहतर है। अब लेयर वन क्या होता है, तो लेयर वन वो होता है जो अपना खुद का कोडिंग लैंग्वेज लेके आता है और उसका जो इकोसिस्टम होता है वो पूरी तरह से नया होता है। लेकिन आप देखेंगे तो जो आर्बिट्रम है, ऑप्टिमिज्म है, ये दोनों जो प्रोजेक्ट है वो इथेरियम पे बिल्ड किए गए हैं। इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जो पार्टनर्स है उसमें बहुत ही बड़े बड़े नाम देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा इसका जो यूज केस है इसमें आपको देखने को मिलेगा रियल वर्ल्ड डिप्लॉयमेंट, एआई में, गेमिंग में, एनएफटी में, Social Media, डीफाई, मतलब जितने भी फील्ड हैं उन सब में इसका यूज केस है। Aptos के Twitter अकाउंट पे आएंगे तो आप सभी को पता चलेगा कि March महीने में इसके बहुत सारे अपडेट भी हैं। और कल जब bitcoin अचानक पंप एंड डंप हुआ था तो उस समय इसका प्राइस आप देखेंगे तो लगभग लगभग दस ग्यारह डॉलर करीब का आ गया था। फिर इसमें जो रिकवरी देखने को मिली वो बहुत ही फास्ट देखने को मिली। कुछ ही समय में ये टॉप गेनर में आ गया। तो जो अच्छे प्रोजेक्ट होते हैं उनकी यही पहचान होती है। ये जो प्रोजेक्ट है एक बियर मार्केट में आया था, तो इस वजह से अभी इसका जो ऑल टाइम हाई वो बहुत दूर नहीं है, केवल अट्ठारह डॉलर करीब का है। इस बुल मार्केट में मुझे लगता है कि ये प्रोजेक्ट बहुत ही बड़ा साबित हो सकता है। थर्ड नंबर जो cryptocurrency उसका नाम है दोस्तों curve DAO token C R B point six two cent के करीब चल रहा है, एक सौ पंद्रह के इसका rank seven hundred two million dollar के करीब इसका मार्केट कैप है। ये एक डेक्स कैटेगरी का cryptocurrency है और यूनिस्वैप जिस प्रकार से एक दिन के अंदर पंप हुआ तो डेक्स का क्या ट्रेंड चल रहा है आप सभी को अच्छी तरह से पता होगा। अगर आप इथेरियम पे आके देखेंगे तो यूनिस्वैप के बाद पर प्रोजेक्ट है वो है कर्व डेक्स, और इसके चार्ट को आप देखेंगे तो डेक्स कैटेगरी के कॉइन्स का जिस प्रकार से ट्रेंड चल रहा है उस प्रकार से देखें तो इस coin में कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है और ये अपने ऑल टाइम लो के आसपास ही है। तो यहाँ से जब alt coin अप ट्रेंड लेना स्टार्ट करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि इस coin में एक अच्छा प्रॉफिट हम लोग बना सकते हैं। चौथे नंबर का जो coin दोस्तों वो है alt layer A L T point four eight cent के करीब का चल रहा है, एक सौ बत्तीस का इसका रैंक है, पाँच सौ अट्ठाईस मिलियन डॉलर करीब का इसका मार्केट कैप है। इस coin को मैंने आज से टू वीक पहले शेयर किया था, जो डी वाई एम वाला वीडियो था, और मैंने बोला था कि इस coin को इस समय buy करने का एक अच्छा चांस है। और उसके बाद इसके प्राइस को आप देख सकते हैं, इस वाले जोन में मैंने बोला था buy करने के लिए लगभग पॉइंट थ्री सेंट के आसपास था और इसका प्राइस लगभग लगभग पॉइंट सिक्स सेंट के आसपास गया था। और जिस प्रकार से इसका चार्ट दिख रहा है मुझे उम्मीद है कि इसमें लोग March महीने में भी एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। अपनी लिस्ट में जो लास्ट cryptocurrency दोस्तों वो है moon river M O V R, लगभग 24 डॉलर के करीब चल रहा है, दो सौ अड़सठ के करीब इसका रैंक है। इसके चार्ट को देखेंगे तो दिसंबर महीने में एक नॉर्मल प्राइस इसका चल रहा था और अचानक इसके प्राइस में एक बड़े लेवल पंप देखने को मिला। इसका प्राइस सात डॉलर से लगभग लगभग चला गया था बत्तीस तैंतीस डॉलर के करीब का। मून रिवर डॉट इकोसिस्टम का प्रोजेक्ट है, आने वाले समय में डॉट अगर पंप होगा तो ये उससे भी ज्यादा पंप होगा। इसके चार्ट को आप देखेंगे तो ये पंप होने के बाद इस वाले सपोर्ट को होल्ड किया हुआ, तो मुझे लगता है कि जल्दी हम लोग को इसमें एक सेकेंड रैली देखने को मिलेगी। तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं बात बताना चाहूंगा, यहाँ पे आप देख रहे होंगे bitcoin प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट हो गया है और जो altcoins है वो भी कुछ दिनों में अच्छे खासे लेवल पे पंप होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो जब बुल मार्केट आता है तो यहाँ पे जो नए नए इन्वेस्टर हैं वो आने स्टार्ट होते हैं और इसके अलावा जो नए नए स्कैम प्रोजेक्ट है वो भी आने स्टार्ट होते हैं। तो मैं चाहूंगा कि हमारी जो bitcoin duniya फैमिली है इनके कोई भी फ्रेंड है या रिश्तेदार है उनको सही जानकारी होनी चाहिए। अगर वो इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहा है इस crypto मार्केट में तो आप सभी उसको एक सही जानकारी बताइए कि इसमें रिस्क क्या और रिवार्ड क्या। अगर मैं कमेंट करने के लिए बोलूँ कि 2021 में कौन-कौन से लोग आए थे और कौन-कौन से लोग फंसे हुए हैं तो यहाँ पर आप सभी को देखने को मिलेगा मैक्सिमम लोग 2021 के बुल मार्केट में आए थे और एकदम पीक पे फंसे हुए और 2-3 साल से उन कॉइन्स को रिकवर होने का वेट कर रहे हैं। तो इतना तो मैं उम्मीद कर सकता हूं आप सभी से कि आप सभी ये चीजें अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए अगर वो इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहा है, और इसके अलावा आप चाहें तो हमारे चैनल को भी उसके साथ शेयर कर सकते हैं। और यहाँ तक अगर आप लोगों ने वीडियो देख लिया है तो वीडियो को कम से कम लाइक जरूर कर लीजिएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।